Hey guys welcome back my YouTube channel. कैसे हैं आप? आए हो बच्चों के video की शुरुआत इस खूबसूरत से मधुमालती के फूल से। तो देखिए बंचा सब कल तो खुली जाएँगे। तो आज मैं बात करूँगी कि मेरे टेरेस गार्डन में इस समय में कौन कौन से फूल हैं जो flowering कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video. सबसे पहले ये है मधुमालती, जो कि आज तो नहीं लेकिन कल से खिलना स्टार्ट हो जाएगा और इसके हर ब्रांच पे कलियाँ लगी हुई हैं। ये तीन कलर के होते हैं, स्टार्टिंग में लाइट पिंक, फिर डार्क रेड, फिर मेहरून हो जाते हैं। तो देखने में बड़ी सुंदर लगते हैं और रात को इनकी हल्की हल्की सी महक भी आती है। सेकंड नंबर पे है हिबिस्कस। हिबिस्कस की कोई भी वैरायटी अगर आपके पास होगी तो इस समय उसके, उसमें अच्छी खासी flowering होगी। बहुत सारी कलियाँ भी आ रही हैं हमारे हिबिस्कस प्लांट पे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे लगते हैं ये। एंड गाइस ये फूल खिलेगा कि नहीं खिलेगा, अभी हमारे यहाँ कुछ दिन पहले ही बारिश हुई थी, फिर आगे का मौसम दिखा रहा है कि ख़राब होने वाला है। तो देखिए खिलता है कि नहीं, ये भी है एक। एंड गाइस ये वाला गुलाब का पौधा तो छोटा है, लेकिन बैकयार्ड में एक पौधा है हमारे गुलाब का, बहुत ही बड़ा है, तो उसमें इतने ज़्यादा फूल आते हैं कि बस पूछिए मत। उसके अलावा यहाँ पे हमारा है बहुत ही खूबसूरत सा स्पाइडर प्लांट। इसमें भी देखिए बहुत सारे छोटे छोटे बहुत ही प्यारे वाइट और येलो में कुछ करके फूल आ रहे हैं। देखने में इतने खूबसूरत है कि क्या ही बताऊं मैं इनके बारे में। ये जो इस तरीके से पेड़ होता है इसमें फूल नहीं आते हैं, इसमें से जो ब्रांच निकलती है इस तरीके से इसी पे फूल आते हैं। ये देखिए आज मुझे शाम को इनमें पानी भी देना है। अगला मेरा प्लांट है ये वाला बिंका, हाइब्रिड बिंका, देसी बिंका, जो भी आपके पास होगा आप देख रहे होंगे कि इस समय में वो बहुत ही अच्छे से flowering कर रहा होगा। मुझे बिंका बहुत ही अच्छा प्लांट लगता है, हैवी flowering karne वाला और कम केयर मांगने वाला। तो आपको अगर फूलों का शौक़ है, आप बिज़ी हैं लेकिन फूल लगाना चाहते हैं, तो आप इस पौधे को ज़रूर से जगह दीजिए, बहुत ही खूबसूरत लगता है। और यहाँ पे है एक फूल, देसी बिंका का बहुत सारा प्लांट है। इसमें देखिए ये वाला तो डार्क आता है एकदम हाइब्रिड की तरह, लेकिन ये तो देसी है तो देसी की तरह ही खिलेगा। ये वाला प्लांट मुझे अच्छा लगता है। ये देखिए इसके फूल कितने खूबसूरत आ रहे हैं, बीज भी बनना स्टार्ट हो गया। उसके बाद अगला फूल है ये वाला अडेनियम। ये भी देखिए छोटी छोटी कलियां इसमें बहुत सारी आ गई हैं। एक दो खिला भी था तो लेकिन ये स्पेंट हो गया था, मैंने हटा दिया। बहुत ही अच्छा लगता है ये भी। और ये देखिए कुछ घास हैं। तो चलिए गाइस आज के लिए बस बाय, have you nice day.